अभी सुबह के 9 बजे हैं और मैं आज गाड़ी की सर्विस करवाने के लिए जा रहा हूँ और जो मेरी सर्विस है वो 25,541 किलोमेटर है तो कराणी तो मुझे 30 पे थी लेकिन मैं हर 7,7-8,000 पे सर्विस करा लेता हूँ तो इसलिए मैं 37,8 का ही टार्गेट रखता हूँ देखो गाड़ी की मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी अगर गाड़ी का मैंटेने सच्छे रखना हो तो आप लोगों को उसका कुछ ध्यान रखना है तो आप सभी को राम राम और आप सभी का चैनल पे स्वागत है तो अभी मैं आपको किलोमेटर दिखार देख लीजिए यह मेरे 25,341 किलोमेटर पे सर्विस हो रही है तो गाड़ी की अगर आपको केर करना है तो एक तो इसका एर फिल्टर है अगर आप ज़्यादा जहां डश्ट उड़ता हो तो उस इलाके में चल रहे हो तो उसको हफते दस दिन में साप करते रहे है तो आपकी आयरेश ठीक है निकलेगी गाड़ी की और जो ओईल है वो तो देखो मैं साड़े साथ आठ अजार पर करा लेता हूं आप लोग भी अब सोच लीजे वैसे तो आप लोग सोचगे कि भाई ज्यादा पैसा रहा है ऐसा कुछ नहीं देखो अपने सरीर का सब ध्यान रखते है तो गाड़ी का भी ध्यान रखना चाह ही है अच्छी सर्विस तो गाड़ी मेंटर हैगी और सब को ठेक रहे है और मेरे साथ अभी इस गाड़ी को तीन साल हो चुके तो तीन साल में मुझे कोई प्रोब्लम आई नहीं है इसमें हाँ पी आए थी स्पीती वाले ट्रिप पे लेकिन वो गल्ती हमारी थी तो उसमें स्पार्क जो सोट हो गया था तो उसमें तो कुछ कह ने सकते हैं तो आज देखते हैं इसका क्या क्या होए है उस टेम तो किलो मेटर की माल लीजिए लेकिन मैं तो 25,300 एक तालश किलो मेटर पर करा रहा हूं और जल्दी सर्विस के बाद कोई ना कोई ट्रीप लगाने की सला है तो देखते हैं कि कहां का ट्रीप लगे कहां का नहीं कौन मेरे साथ होगा कौन नहीं होगा या के लई जाना पड़ेग अज थोड़ा मोसम भी ठंडा है दूंदे चाही हुई है अलकी अलकी और वहां उन से संजीव से तो बात होगी है संजीव से तो मैंने फॉन कर दिया कि भही आ रहा हूं क्योंकि मैं तकरीबन गाड़ी संजीव को हैंड़ोवर करता हूं जो एडवाईजर है काफी अच्छ क्योंको दिक्कत आ रही है तो वह जो वीडियो डाल रहे है तो ठीड़ी डाल रहे होंगे सुवह सुवह भी ट्रैफिक है तो गाड़ी की टाइम से सर्विस करेए ताकि आपको कोई प्रोब्लम नहीं आए आगे चलके मैं तो यही बोलुआ और आप लोगों के उपड़ी पैंट है वह आप क्या करना चाहते हैं क्याने वो तो आप लोगों की मर्जी है लेकिन गाड़ी का एयर फिल्टर ओयल फिल उसको चलाता काम हूँ क्योंकि यहाँ पर सकता ही हो चुकी है NCR में तो कभी उसको बॉंड कर दे और पता चले कि कुछ नहीं मिला और कबाड़ी के वहाँ में कट गई चल्यों अब चलते है कि या फ्रन्ट येर वरक्स ओपो पहुच्चत है और गाड़ी की महा शर्विस कराते हैं और आपको बताते है कि क्या-क्या मेरी गाड़ी का काम हुआ तो क्या-क्या नहीं यह मैं फ्रंट इयर किया वर्क्षोप पोच गया हूँ संजी भाई को फिर मैंने पकड़ लिया है और संजी भाई अपना प्रोसस दिखा रहे है कि सीट पर यह क्या लगा रहे हो सीट पर बाई यह सीट कवर लगते हैं ताकि सीट गंदी ना हो सेफिके लिए और अब आज हमारी गाड़ी की कौन सी सर्विस है 30,000 वाली है तो इसमें क्या क्या चेंज करना है इसमें आपका बेसिक होगा इंचन वायल फिल्टर और चेक अप होगा पेट सर्विस होगा क्लेनिंग होगा एंड अपडेट होंगे जो भी अपडेट होंगे बिल्कु जी बि दिक्कत आई नहीं है आप लोगों की तरफ से तो किया तो देखो मैं तो कहूंगा बेस्ट है मेरे लिए तो अब तक तीन साल हो गई तो कोई प्रोब्लम नहीं आई है और यह तो है कि हमें टैम से सर्विस करवाते रहे तो उससे और अच्छा है जैसे मैं साढ़े साथ अच्छी प्रफोनेंस आती है उससे गाड़ी का के रहता है जैसे अपने सरीर का भी ध्यान रखते हैं तो चलिए अब हम आवर संजीव इसका जोग काड़ खोल देते हैं फिर आपको फिर दिखाते है कि गाड़ी की सर्विस होने के बाद क्या है क्या बिलाया कितना आया हम तो यहां वेट करता हूं एक दो घंटे में कह रहें गाड़ी मिल जाएगी तो गाड़ी इसकी सर्विस होके फिर यहां से निकलेंगे फिर क्या प्लान आगेगा वह बाद में सोचेंगे कहां जाना क्या नहीं और अभी गाड़ी सामने लगी हुए लेकिन वे कह रहें कि व गाड़ी मेरी लिफ्ट पर लग चुकी है तो अभी एक देट गंटे में साइद लग जाएगा टाइम तो चलो काम करने देते हैं फिर उसके बाद आपको बताएंगे कितना बिल आया है कितना नहीं आया है गाड़ी की सर्विस हो गई है और मैं गाड़ी के अंदर हूँ क्योंकि भार थोड़ा अवैतराज करते वीडियो बनाने के लिए सामने है दूसरी गाड़ी का जोब कार्ड खोल रहा है आपको डिटेल बता रहा हूँ जो मेरा खर्चा आया है 6,239 रुपे आया है जिसमें पर्फ्यूम की है वो मेरी डली है और एक वाइपर पीछे का वो चेंज हुआ है तो यह मेरा टोटल जो पार्ट्स का खर्चा वो 3119 रुपे है तो पार्ट्स में तो कोई दिक्कत है नहीं 3119 वी टेक्स यह 3775 रुपे टोटल टेक्स का लेकिन जो 2454 बैस वो थोड़ा मुझ बिल है इसमें बिल में कहीं कुछ वो नहीं है आप अच्छी तरह नोट कर लीजिए क्या क्या है यह ओल फिल्टर हो गया है यह फिल्टर यह सारा हो और यह देख लीजिए यह सामने 3775 मेरा पार्ट्स का और 2454 लेवर होगी तो यह थोड़ा ज़ाद लग रहा है वैस लेकिन चलो 5-6,000 रूपे तो देखो आए गई गाड़ी का भी लागर इतनी बड़ी गाड़ी ली है तो अब यहाँ पे गेट पास बनवा लिया है अब निकलने की तियारी है तो अभी जाते हैं एक दो दोस्तों से मिलते हैं भी हो गई है ओके भी होगी है और जो गाड़ी की सर्विस मैंने आपको बताई दिया है फिर आपको बार-बार रिपीट कर रहा है साथ आठ जाजार पे मैं सर्विस करा लेता हूँ तो नॉर्मल मान के चलो पांच जाजार रुपे तो खर्चा आना है तो देखो अगर आप सोड़ा सतरह लाग की गाड़ी ले रहे हो पांच जाजार रुपे खर्च कर रहे हो तो पांच चा महीने में एक बार मतलब साल मे जादा जादा दस बार दस अजार रुपे खर्च कर ली आपने अगर दो बार सर्विस होगी तो 14-15,000 किलोमेटर चल गी तो उस विसाफ से आप खुदी कल्कुलेट करके देख सकते हो और मुझे दिक्कत कहीं कुछ नहीं आ रही है ना चलाने में गाड़ी में इर लिए ब मिली गई और आप सभी को अगर वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज इसको लाइक सबस्क्राइब और सेर करें और बाबा भले करें